हेलो फ्रेंद्स वेलकुम तो मैं चैनल देशी किचन दोस्तों आपको स्वागत है मेरी देशी किचन में और आज जो मैं आपके लिए रेसिपी लेकर आई हूं वह है फ्राय बिंडी मसाला और यसे बनाना बहुत ही असान है इसके इंग्रेडियन्स कि आप ही है दोस्तों मैं कटाओ धनिया गार्निशन के लिए अब कॉन फ्लार को दो बड़ी चमश यूज़ करेंगे क्रिस्पीनस के लिए जैसे मैंने कहा था नमक स्वाद अनुसा हम नमक ज्यादा नहीं डालेंगे थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि हम जब आगे सबजी बनाएंगे इसकी और आदा आदा चमश लालमिश पाउडर तब भी हम नमक का यूज़ करेंगे इसलिम नमक की कॉन्टिटी बिल्कुल पोफेक्ट रखेंगे और लालमिश पाउडर यूंने आदा जाला है अब इसको अच्छे से मिला लेंगे और जरुद पड़ी कि हम थोड़ा सा पानी के थोड़ा अब इसमें डालेंगे आमचुर पाउडर आदा चमश और आदा हम बाद में डालेंगे जिब सबजी बनाएंगे यह देखे मैंने थोड़ा सा रख लिया है अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अलका सा इसमें दो चार भूंदे पानी के डालेंगे ताकि मारा मसाल अब गड़ा बाएंगे जब करूँटे चैनल आदा हम बाद में जब टालेंगे यह दो बड़े चबंच के पानी हमें मैं माश्बी जालें यह का कौन फलार आदा आदा हम जाए दोर से जोड़ा शेल दालेंगे और बागी मसाले भी ताकि जम इसे फ्राइपर तो इसको प्रेक्षान थेरें जिल रॉट तेस्ट है यह देहे जलगते हैं डालने मेन दोल मग रखाएं तेस्ट है कि अपीछा टेस्ट है अब मश्य पिल्ट किलीगे शर्ट कारें यह इसमें नीइगे अब प्राइब अब जैसे हमारा ऑइल तोगी 2-3 मिट के गरम हो जाएगा हम इसमे आड कर लेंगे अपनी बिंडिया अब अब जितनी बिंडी तिम सारी एक सब डालेंगे और सब को एक सब फ्राइ कर लेंगे आप फ्राइ और से अच्छी हाँ अ आप इसको चला लेंगे तो अब इसको चला लेंगे आगे सब अच्छी चलाने नेटा है अब एक चला लेने तक चालना तरब सची क्रिस्पी हो ज jóएय जब तरक के हम्टी से ज कशीति क्रिस्पी नी होगगी जबrif ning जील Cetôi निया यह ताकि हमारी बंडी अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और इसको अच्छे से चलाते रहना और सम्भलकेश जलाना है ताकि हम जब गरम ओई पर काम करते हैं थोड़ा सा में साब दाने ही पर इतनी चाहिए अब यह देखिए इसमें करीब हम 5-10 मिनट और लएंगे से फ्राइब हो अच्छे से फ्राइब करना है ताकि जब मसाले में डाले तो इसकी क्रिस्पीनेस बनी रहे तो बिल्कुल सॉफ्टना हो जाए इसको अच्छे से करारा करेंगे थोड़ा सा थाइंग लगगा पर इसकी बाद जो दिश आपको मिलेगी बहुता टेस्टी होगी यह देखिए अब इसकी किस्पी हो चुकी है यह देखिए आप देख सकते हैं अब इसको हम प्लेट पे निकाल लेंगे थोड़ा सा धियान से यह देखिए इसको अपी अच्छा कलर आ गया अगया है अगर यह थोड़ा सा चिपक भी जाए तो कोई टैंच्वीन की बात नहीं है जब अब आप एक देखिए जार में जो मैंने आपको दिखाया थे स्टार्टिंग में बारीक कटे हुए देर किये और साथ ही मैं आइड करेंगे चार से पांच लस्टन और एक आदा इंच का आद रख अब इसे ग्राइंड कर लिगे अब मैंने इसको पीस लिया है अब इसको म आई आज में आद आध मी रखे हमारा थिजडींल ये समीडान के य articulate रख्ते लखिए कि या बार वnov अहाद आध में बिल सब्हस्तार में प्लग्त कर से बार या है आट बारेने के अर थे पिलार के लालेंगे के में ऐम फ़च्छ ही में वस्टाइ स्कें çalख में टोटा के वैस्ट न हो कि माउने मसाले के तरह का थिरीजा में जोगेसे जो जो जिसम भूम लेंगे से जार टाइम मी लगेगा कुछी से टमाटर अधरप और नसर का पेस्ट रहा है इसरह में आड़ करेंगे नमक नमक पाढ़न तो आदा चमिश जो लाल मिश मैं आपको पहले दिखाई थी बच्वी मैं उसे भी आड़ करूंगे और थोड़ा सा आमशुक पॉड़र जो मैंने पहले से बचा के रख लिया था स्टाटिंग में आपको वीडियो दिखाई थी तो उसे भी आड़ कर लेंगे इससे एक अच्छी की खटास रही है हमारी इन बिंडी में जो कि हमें चाहिए तो अच्छी की खटास होगी है तोड़ी ती आम शुकी अच्छी की पकने लेंगे जारा डाइन लगेगा इसे बस करीब दो रती में एक और लगेंगे अब देखते हैं तेल अच्छे साइड में आ गया है और इसको मीद में प्लेटें पर पात्वहानी आशी है पीजादेश 하기 पड़ार इसको पकालीगा यह मार्रा मछा बंटे जो पेस्टा हो वह बिलतो अच्छी सा ठाय होगा है तो लगेगै नान oldest राज हाग बेदें चला लेगें और छालेगें। स्वर्ड़ी अबचे को पालियें लिए इसमें थीत्वी प्राइक कीने में。 अब प्राइक की थी, तरह आप बारों प्राइक से कटने में चाहिए। नहीं करें अजिए अब प्राइक स्काइए। अगर आपने जादा बिंडी बनानी है तो तो देखें अब बस इसको थोड़ा सा पकाके यह बिल्कुल रेडी है इसको में गार्णिश करेंगे दनिया से दनिया बत्ना ने बारिक काटके रख लिया है और यह बिल्कुल रेडी हो चुका है मैं अपना फ्लेम बंद कर दूने आपकी चटपती में सारा भिंडी बिल्कुल रेडी है आपको में रेसीपी कैसी लगी है झाल झाल